शहर में आपके पास फ्लेट है, वहाँ बालकनी भी है, आप अपनी बालकनी में बेकार की चीजों को रखने की बज़ाए उसे भी काम पर लगा सकते हैं, आईए जानते हैं अपनी बालकनी को किस तरह से काम पर लगाएं हलो फ्रेंड मैं मनोज मंत्रा, आप देख रहे हैं यूटूब चैनल बिजनेस मंत्रा, बिजनेस मंत्रा पर आपका स्वागत है, आज हम फ्लेट की बालकनी में गुडलक बांबू नर्शरी शुरू कर, किस तरह से लाखों की कमाई करें इस बारे में जानकरी दे रहे हैं शहर में किसी बिजनेस को सुरू करने के लिए सबसे पहली जरूरत होती है जगह की, जगह ना होने की वज़े से अनेक लोग अपना खुद का बिजनेस सुरू नहीं कर पाते हैं, कुछ ऐसे बिजनेस होते हैं उसे बहुत ही कम जगह में काफी अच्छे से किया जा सकता है, यदि शहर में आपके पास एक छोटा सा फ्लेट है, उसमें एक छोटी सी बालकनी है, तो इस बालकनी को काम पर लगा सकते हैं, जी हाँ इस बालकनी को काम पर लगा कर लाखों की कमाई कर सकते हैं, हम फ्लेट की छोटे से बालकनी में गुटलक बांबू प्लांट नर्सरी सु शुरू किया जाए तो कितनी बरक्कत होगी किसी भी छोटे बड़े सहर में बालकनी में रैक पर गुडलक बांबू प्लांट तयार कर सकते हैं इस बिजनेश को 10-20,000 रुपे में आसानी से शुरू किया जा सकता है आने वाले दिनों में लाखों की कमाई कर सकते हैं जैसे जै जैसे जैसे गुडलक बांबू प्लांट की लिमान बढ़ती जाए इसी के कमाई से पैसे लगा कर आप अपनी इंकम को बढ़ा सकते हैं गुडलक बांबू प्लांट नर्सरी शुरू करना बड़ा आसान है गुडलक बांबू प्लांट नर्सरी शुरू करने के पहले आप क इसी तरह की जानकरी देना नहीं चाहेगा, इसके लिए उसे ट्रेनिंग के बदले एक दो हजार रुपे देनी की पेशकस करें, पैसे मिलने पर वो आपको काफी अच्छी तरह के से गुड्लक बांबू प्लांट नर्सरी के बारे में जानकरी दे देगा, ट्रेनिंग के बद बागवानी प्लांट नर्सरी की किताबे पढ़कर भी गुड्लक बांबू नर्सरी के बारे में जानकरी ले सकते हैं, गुड्लक बांबू नर्सरी के बारे में अच्छी जानकरी के लिए इंटरनेट भी एक अच्छा माद्धे में, नेट पर गुड्लक बांबू नर्सरी के बारे में जानकारी देने वाले अने को वैपसाइट, ब्लॉग, यूटूब या एप मिल जाएंगे, वहाँ से गुडलक बांबू प्लांट नर्सरी के बारे में जानकारी ले सकते हैं, यदि आप यह सब मेहनत नहीं करना चाहते हैं, फिर भी आप गुडलक बांबू प्लांट नर्सरी विजने सुरू करना चाहते हैं, तो इसके लिए आप किसी बड़े नर्सरी से ठोक में तयार गुडलक बांबू खरीद कर लेकर आएं और इसे सेल करें, इसमें प्रॉफिट कम होगा, लखी बांबू खुद तयार करते हैं तो इसमें प्रॉफिट अधिग होता है, गुडलक बांबू प्लांट नर्सरी सुरू करने पर 50-100 दिन में प्लांट तयार हो जाते हैं, इसे बेचने के लिए मार्केट में बेच सकते हैं, गुडलक बांबू प्लांट तयार करने के बाद आप इन्हें सहर के गिप्प सेंटर, सजावटी चीजों की दुकान, सोपीज बेचने आले दुकानदार, फ्लावर सॉप, मॉल, आधी अस्तानों पर बेच सकते हैं, सहर में लगने वाले मेले, बस इस्टेन, रेलिवे स्टेशन, मेन मार्केट, आधी अस्तानों पर टेबर रखकर भी इसे बेचा जा सकता है, सहर में अपना खुद का स्टोर खोल कर होलसेल या रिटेल में इन्हें बेच सकते हैं, आज कल गुटलक बांबू प्लांट आउनलाइन भी काफी सेल हो रहे हैं, आउनलाइन में 10 से 12 डंथल वाले गुटलक बांबू प्लांट 200 से 2000 तक में पिक जाते हैं, गुटलक बांबू प्लांट की डिमान अपने देश में ही नहीं विदेशों में भी काफी है, गुटलक बांबू प्लांट विदेशों में सेल करने के लिए आउनलाइन स्टोर की तलाज करें जहां से आप गुटलक बांबू को सेल कर सकें इसके लिए Amazon, Swap Clues, Flowery, Book My Flower जैसे अनेकों वेबसाइट है जहां रेजिस्टेट करके गुटलक बांबू प्लांट को सेल कर सकते हैं या फिर खुट की वेबसाइट बनाकर गुटलक बांबू बेच सकते हैं गुटलक बांबू प्लांट से अच्छा बिजनेस पाने के लिए शुरू में काफी मेहनत करना होगा धिरे धिरे आपकी मेहनत रंग लाएगी यदि आप ऑनलाइन या ओफ लाइन गुटलक बांबू प्लांट दिन भर में 10 पीस जिसकी कीमत 100 रुपिया है बेश लेते हैं तो आप मेहने में 25-30,000 रुपे आसानी से कमा सकते हैं गुटलक बांबू प्लांट के बारे में और अधिक जानकरी बिजनेस मंतरा ब्लॉग पर दिया जा रहा है जिसका लिंक आपको वीडियो के निचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा फ्रेंड्स हमें उम्मीद है आपको गुटलक बांबू प्लांट नर्सीरी के बारे में दी गई जानकरी पसंद आई होगी जानकरी पसंद आने पर इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें जो भाई इस चैनल पर नए आएं उन्हें बिजनेस से संबनी जानकरी में रुची है तो वीडियो के नीचे बने रेट कलर के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करतें साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए बिजनेस मंत्रा के साथ गुडबाय टेक केर